दिल्ली सरकार 1 जन्वरी 2022 से 10 साल पुरानी डीजल गाड़ियों का रजिस्ट्रेशन रद करने जा रही है अलागी गाड़ी मालिक उन्हें दूसरे राजियों में ट्रांसफर करवाना चाहें तो उन्हें NOC जारी किया जाएगा ताकि दूसरी जगा इन वाहनों का फिर से रजिस्ट्रेशन करवाया जा सके दिल्ली परिवहन विभाग ने इस मामले में 14 दिसंबर को आदेश जारी किया था लेकिन इस से जुड़ी खबरे अब आई हैं इस आदेश के मताबिक ऐसे डीजल वाहनों के लिए कोई NOC जारी नहीं किया जाएगा जो 15 साल या उससे जादा पुराने हैं इसी बहाने हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि दिल्ली सरकार के इस फैसले से सेकंड हैंड गाडियों के बिजनस पर क्या असर पड़ेगा लेकिन उससे पहले जानते हैं कि दिल्ली परिवहन विभाग के आदेश में आखिर है क्या 15 साल या उससे जादा पुरानी डीजल गाडियों के लिए NOC जारी नहीं किया जाएगा 10 साल तक पुरानी डीजल और 15 साल से कम पुरानी पेट्रोल गाडियों के लिए देश में किसी भी जगा के लिए NOC जारी किया जाएगा 10 साल से जादा पुरानी डीजल और 15 साल से जादा पुरानी पेट्रोल गाडियों को दूसरे राजियों में ले जाने के लिए कुछ शर्तों के साथ NOC जारी किया जाएगा लेकिन उन जगाओं के लिए NOC जारी नहीं किया जाएगा जहां NGT ने बैन लगाया है 10 साल पुरानी डीजल और 15 साल पुरानी पेट्रोल गाडियों के मालिकों को अपनी गाडियों को इलेक्ट्रिक में कनवर्ट कराने का विकल्प मिलेगा लेकिन सरकार दुआरा मानने ताप्राप्त रेट्रोफिटेड कंपनियों से ही किट लगवानी होगी ऐसे वाहन जिनने नियमों के अनुसार दूसरे राजियों में री रेजिस्ट्रेशन नहीं कराया जा सकता, उन्हें स्क्रैप पॉलिसी के अनुसार स्क्रैप कराना होगा अब बात कि किन जगाओं के लिए जारी हो सकता है? NOC दिल्ली परिवहन विभाग के आदेश में ये भी बताया गया है कि किन जगाओं के लिए 10 साल पुरानी डीजल और 15 साल पुरानी पेट्रोल वीकल्स के लिए NOC जारी किया जा सकता है? राजिस्थान 15 साल पुरानी डीजल गाड़ी को राजिस्थान के किसी भी जिले के लिए NOC जारी नहीं किया जाएगा लेकिन 10 से 15 साल पुरानी गाड़ीों के लिए NOC जारी किया जा सकता है हिमाचिल प्रदेश यहां की किसी भी जिले के लिए 10 से 15 साल पुरानी गाड़ीों को N.O.C. जारी नहीं किया जा सकता है बिहार के जिन जिलों के लिए N.O.C. जारी किया जा सकता है उनमें हैं पटना, मुजफरपुर, गया, भोजपुर, आरा, छपरा, मोतिहारी, दर्बंगा, बेगुसराय, भागलपुर, पुर्णिया, नालंदा, बेतिया, रोहतास, गुपालगंज, सिवान, सीतामणी, वैशाली, मदुबनी, समस्तिपुर और कटिहार महराश्र, महराश्र के इन शहरों के अलावा अन्य जगाओं के लिए एनोसी जारी किया जा सकता है जैसे मुंबई, ठाने, मीरा भैंदर, नवी मुंबई, कल्यार डोंबीवली, उलहास नगर, भिवंडी, वसेविरार, पुने, पिंपरी छिंदवार, कोलहपुर, सांगली मिराश, सोलापुर, अमबेटकर नगर, नासिक, मालेगाओं, जलगाओं, धुले, और अंगबाद नान डेड, परभडी सिटी, लातूर, अकोला, अमरावती, नागपुर और चंदरपुर उत्तर प्रदेश, वहीं उपी में 33 जगाओं के लिए एनोसी जारी किया जा सकता है उन सब के अलावा किसी भी जगा के लिए एनोसी जारी नहीं किया जा सकता फश्चिम मंगाल, यहां राजधानी कोलकता में केवल BS4 मानक वाली गाड़ियों का रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है कोलकता के बाहर BS4 के अलावा BS3 मानक वाली गाड़ियों का भी रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है मिखाल यहाँ 15 साल पुरानी गाडियों के लिए एनोसी जारी किया जा सकता है अब बात करते हैं कि सेकंड हेंड गाडियों के बिजनस पर इससे क्या असर होगा दिली सरकार कह रही है कि आप 1 जनवरी 2022 से राजधानी में 10 साल पुरानी गाडियों को नहीं चला पाएंगे सरकार डीजल गाडियों का रेजिस्ट्रेशन रद कर देगी हाला कि सरकार ये भी कह रही है कि अगर आपके पास 10 साल पुरानी डीजल गाड़ी है तो उसे दूसरे राजियों में ट्रांसफर करवा सकते हैं इसके लिए हम एनोसी जारी कर देंगे अगर आप यूपी या बिहार की किसी जिले से हैं तो आपने अपने जिले में दिल्ली नंबर वाली सेकंड हेंड गाड़ीों को देखा ही होगा लंबे समय से लोग दिल्ली से गाड़ी खरीद कर इन जिलों में चलाते हैं आम तोर पर शादी बया में इस तरह की गाड़ियां बुकिन के लिए यूज की जाती हैं लेकिन पिछले कुछ समय से कई ऐसी कंपनियां मार्केट में आई हैं जो लोगों से सेकंड हेंड कार खरीद थी और उन्हें फिर बाद में बेचती हैं दिल्ली सरकार के आदेश के बाद अब कहा जा रहा है कि जिनके पास 10 साल पुरानी डीजल वाली गाड़ियां हैं उन्हें घाटा होगा उनके पास ये रास्ता होगा कि या तो वो अपनी गाड़ी को इलेक्टरिक में कनवर्ट कराएं या फिर उसे दूसरे राज्यों में बेच दे अब जब कोई चीज मजबूरी में बेची जाती है तो उसकी कीमत भी ओने पौने ही लगती है ऐसे में गाड़ी बेचने वाले को घाटा हो सकता है वही दिल्ली के बाहर के लोगों के लिए एक मौका हो सकता है कमदाम में गाड़ी खरीदने का दिल्ली में सेकंड हेंड गाडियों का कारोबार करने वाले बाबाकार बाजार से जुड़े एक व्यक्ती ने हमें नाम न बताने की शर्थ पर बताया कि हमारे पास हर तरह की मौडल की गाडियां बिखती हैं वो चाहे 19 मॉडल हो या फिर 11-12 मॉडल हमारे यहां हर तरह की गाड़ियां बिखती हैं महीने की 50-60 गाड़ियां बेचते हैं इनमें से जाधतर डीजल गाड़ियां ही होती है बले ही सरकार ने एक जनवरी की डेट दी है लेकिन ये फैसला कब लागू होगा देखना होगा कारें आजकल वैसे ही जाधा भिक रही है क्योंकि नई गाड़ियों का प्रडक्षन चिप की वज़ा से प्रभावित है लोगों को लंबी वेटिंग मिल रही है ऐसे में सेकेंड-हेंड कारों का मार्केट वैसे ही अप है सरकार के इस फैसले से लोगों के पास कोई चारा न उन्होंने कहा मुझे लगता है कि सरकार का ये फैसला अनफेर है क्योंकि 10 साल की बजाए सरकार को कार की फिटनेस को ध्यान में रखते हुए फैसला करना चाहिए अगर कार फिट है तो वो लंबे समय तक चल सकती है फिर इससे फर्द नहीं पड़ता कि उसने 10 साल पूरे कर ल मीटर तक भी ये फैसला प्रैक्टिकल नहीं है वहीं सेकिन हैं मार्केट को लेकर टूटू धवन का कहना है कि सेकिन हैं गाडियों के जो डीलर है वो फटाफट गाडिया खरीद कर अपने कबजे में ले लेंगे एन उसी के लिए अपलाए करके दूसरे राजियों में की है क्योंकि इतने कम समय में लोगों के लिए अपनी गाडियों को इलेक्टरिक में कनवर्ट कराना प्रैक्टिकल नहीं है आपके लिए यह रिपोर्ट तयार की थी हमारे साथी डेविट ने देखते रहिए दीललन टॉप शुक्रिया